हे वेलकम बैक दोस्तों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। देखो यार, आज का ये वाला जो वीडियो है ना, वो उन सभी लोगों के लिए खास और इंपॉर्टेंट होने वाले हैं जो 2024 में घर पे बैठे बैठे Shopify dropshipping business को स्टार्ट करना चाहते हैं, Shopify dropshipping business को सीखना चाहते हैं और Shopify dropshipping business को स्टार्ट करके घर पे बैठे बैठे हर महीने कम से कम पचास हजार से लेके एक लाख रुपए तक की कमाई करना चाहते हैं। आज का ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, आज की इस वीडियो में आप Shopify dropshipping business को जीरो से कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और कैसे उससे आप हर महीने पचास हजार रुपए कमा सकते हैं, इस वीडियो में आज मैं आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने वाला हूं। और इस वीडियो में आप ड्रॉप शिपिंग बिजनेस को कैसे स्टार्ट कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप, वो आपको कंप्लीट यहां पे प्रैक्टिकल करके मैं आपको दिखाने वाला हूं। सबसे पहले स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Shopify dropshipping business को स्टार्ट कर रहे हैं तो आप Shopify dropshipping business का एक स्टोर कैसे बना सकते हैं, यानी कि आप Shopify का एक अपना अकाउंट या फिर वहां पे अपनी वेबसाइट या स्टोर कैसे सेटअप करेंगे। दूसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने स्टोर की जो सेटिंग्स है, जो बेसिक और एडवांस सेटिंग्स है, जिससे आप अपनी जल्दी से सेल ला सकते हैं, वो आप कैसे कंप्लीट करेंगे। तीसरे स्टेप में मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से आप अपने Shopify के स्टोर के अंदर आप ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स को कैसे फाइंड आउट करेंगे और उन ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स को आप अपने स्टोर में रोपोसो क्लाउड का यूज करके कैसे इंपोर्ट करेंगे। और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि उन प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए आप फेसबुक के ऊपर किस प्रकार से एडवर्टीजमेंट करेंगे, उसकी स्ट्रैटेजी क्या रहेगी और कैसे आप सेल लाके Shopify dropshipping business से पैसे कमा सकते हैं। तो अगर आप Shopify dropshipping business को सीखना चाहते हैं जीरो से, तो आज इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना। वीडियो थोड़ा लंबा होगा, लेकिन मैं आपको step by step Shopify dropshipping business को आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं घर पे बैठे बैठे, वो आपको इस पूरे वीडियो में देखने के बाद सीखने को और समझने को मिल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट जरूर करना चाहूंगा। अगर आपको लगता है कि वीडियो और चैनल आपके लिए काम करना, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना एंड हमें सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हमारे इस चैनल का टारगेट है एक मिलियन सब्सक्राइबर्स का। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैं अपने लैपटॉप पीसी की स्क्रीन पे आ चुका हूं एंड अब मैं आपको यहाँ पे Shopify dropshipping business को कैसे आप पूरी तरह से स्टार्ट कर सकते हैं घर पे बैठे बैठे इन नेक्स्ट थ्री टू फोर्टी मिनट्स, वो अब मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करूंगा। उससे पहले मैं आपको एक प्रूफ जरूर दिखाना चाहूंगा, बिकॉज प्रूफ सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ताकि वो आपका मोटिवेशन बढ़ाएगा, मतलब आपका जज्बा यहाँ पे जगाएगा।
तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं, मैं आज का वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक यहाँ पे स्टोर ऑलरेडी रन कर रहा हूं, उसका मैं आपको एक प्रूफ यहाँ पे दे रहा हूं जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले अगर आप देखेंगे दोस्तों, ये हमारा एक स्टोर है Shopify Dropshipping का, जिसपे हमने देखिए यहाँ पे फाइव ऑर्डर्स करे हैं और इस पे हमने टोटल सेल करी है टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज की। अप्रॉक्स पांच ऑर्डर्स में हमने तीन हजार रुपए यहाँ पे निकाले। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार का हमारा ये पूरा का पूरा स्टोर है, जिसमें हमने देखिए यहाँ पे पूरा एक मेन्यू बनाया, हेडर मेन्यू एंड स्लाइडर्स हमने बनाए हैं। यहाँ पे देखिए पूरा हमने क्राउजल्स बनाए हैं, प्रोडक्ट्स क्राउजल्स विथ कैटेगरीज। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने कुछ और प्रोडक्ट स्लाइडर्स बनाए हैं। एंड इस प्रकार का हमारा जो ये पूरा का पूरा स्टोर आप देख सकते हैं, ये हमारा Shopify का स्टोर है। तो अब आप कैसे अपना एक Shopify का इसी प्रकार का एक स्टोर बना सकते हैं, कैसे आप उसमें देखें सेल ला सकते हैं, कैसे आप पैसे कमा सकते हैं, इस वीडियो में अब हम सीखने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहला स्टेप कौन सा है? सबसे पहला स्टेप है, देखिए अगर आप Shopify Dropshipping को शुरू करना चाहते हैं एंड उससे पैसे कमाना चाहते हैं तो आपका स्टोर होना जरूरी है। तो स्टोर बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा गूगल पे एंड यहाँ पे दोस्तों आपको टाइप करना पड़ेगा Shopify Dropshipping, ठीक है। एंड यहाँ पे सिंपली सर्च बटन पे क्लिक करना है। इसका जो यूआरएल है वेबसाइट का वो डायरेक्ट मेरे डिस्क्रिप्शन में आप, मैं आपको दे दूंगा, उस पर क्लिक करके भी आप विजिट कर सकते हो। यहाँ पे मैं अभी आप नॉट नाउ पे क्लिक कर देता हूं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों Shopify Dropshipping मैंने जैसे डाला, यहाँ पे इसका यूआरएल आप देख सकते हैं। तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके पास Shopify Dropshipping का जो वेबसाइट है वो ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको एक फ्री ट्रायल ऑप्शन मिल रहा है, जिसमें अगर आप अभी Shopify dropshipping business को स्टार्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको देखिए get three days free and then one month for twenty rupees. पहले इनका प्लान कुछ और था Shopify Dropshipping का, जिसमें नेक्स्ट थ्री मंथ्स के लिए आपको ट्वेंटी रुपीज मिल रहा था, बट अभी इन्होंने चेंज कर दिया कि यहाँ पे थ्री डेज का ट्रायल फ्री है एंड उसके बाद एक महीने तक आपको बीस रुपए पे करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पे अपना स्टोर बना रहे हैं, ठीक है। एक महीने के बाद आपकी जो रेगुलर प्राइस है वो लागू हो जाएंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, स्टार्ट फ्री ट्रायल का जो बटन दिया गया है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप स्टार्ट योर फ्री ट्रायल पे जैसे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे स्टोर क्रिएट करने का ऑप्शन आ चुका है आपके पास। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ सवाल पूछे जाएंगे, उन सभी सवालों के जवाब आपको देने हैं एंड उसके बाद आपका जो Shopify Dropshipping का स्टोर है वो बन के रेडी हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है let's get started, which of the this best describe to you. तो I am just starting वाला जो बटन दिया गया है ना, इस पे आपको क्लिक करना है
और इस पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली जो नेक्स्ट बटन दिया गया है उस पे आपको क्लिक करना है।
जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपके पास नेक्स्ट सवाल आ रहा है, where do you you like to sell, मतलब आप कहाँ सेल करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपके पास चार पांच ऑप्शंस आ रहे हैं, बट हम चूज करेंगे यहाँ पे एन ऑनलाइन स्टोर एंड उसके बाद दोबारा से आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आ रहा है what do you want to plan to sell first, मतलब आप सबसे पहले क्या सेल करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रोडक्ट आई बाय और my makes myself and drop shipping product है, सर्विसेज है, डिजिटल प्रोडक्ट है, प्रिंट ऑन डिमांड है। तो हम चूज करेंगे यहाँ पे डिजिटल प्रोडक्ट्स एंड सिंपली हम सॉरी dropshipping products and यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट बटन पे हम दोबारा से क्लिक कर देंगे। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि आपका कंट्री कौन सा है और उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको क्या करने का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे आपको करना है साइन अप। साइन अप करने के लिए सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना। देखिए यहाँ पे साइन अप विथ गूगल वाला जो ऑप्शन दिया गया है उस पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक जीमेल अकाउंट का यूज करना है आपका अकाउंट बनाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, आ, मेरा एक अकाउंट है डीजे वाला बाबू, ठीक है, एंड ये फेक अकाउंट है, तो मैं इसको यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। नेक्स्ट बटन पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे देखिए दोस्तों मेरा पासवर्ड भी मुझे डालना पड़ेगा एंड उसके बाद दोस्तों मैं दोबारा नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे देखिए दोस्तों साइन इन टू Shopify, मेरा जीमेल अकाउंट लॉगिन हो गया और अब मैं यहाँ पे दोबारा से कंटिन्यू बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे दोस्तों आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ चुका है, देखिए connect your account to Google. अब यहाँ पे first name and last name का ऑप्शन आ चुका है, तो यहाँ पे देखिए मैं क्या करूंगा, फर्स्ट नेम के अंदर डालूंगा राहुल, ठीक है, राहुल, एंड उसके बाद दोस्तों लास्ट नेम में डालूंगा मीना, ठीक है। जैसे दोस्तों आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं, अब यहां पे आप दोस्तों देख सकते हैं हमारा जो पहला स्टेप है ना कि Shopify dropshipping business को स्टार्ट करने के लिए हमारा जो Shopify का स्टोर है वो पूरी तरह से बनके रेडी हो चुका है। मतलब हमने पांच से छह मिनट के टाइम में Shopify dropshipping business को स्टार्ट करने के लिए हमारा जो dropshipping store है यानी कि वेबसाइट है वो हमने बना लिया। अब हम चलते हैं दोस्तों दूसरे स्टेप पे, और दूसरा स्टेप हमारा कौन सा था? दूसरा स्टेप था कि हम अपने स्टोर की जो बेसिक और जो एडवांस सेटिंग्स हैं उनको हम कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे सीखेंगे कि प्रोडक्ट कैसे इंपोर्ट होता है एंड उसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों कि हम एडवर्टीजमेंट करके प्रोडक्ट्स को कैसे सेल करते हैं, कौन-कौन से एडवर्टीजमेंट के टिप्स हैं, ट्रिक्स हैं, क्या है, वो सारी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं एंड स्टोर, स्टोर को भी हम कस्टमाइज करना यहाँ पे सीखेंगे, ठीक है।
अब दोस्तों दूसरे स्टेप में क्या करना है आपको, यहाँ पे आपका जो सेटिंग ऑप्शन है, तो सिंपली दोस्तों सेटिंग ऑप्शन पे आपको जाना है। एंड जैसे दोस्तों सेटिंग्स ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पे आपके पास देखिए आपके स्टोर की जो बेसिक और एडवांस सेटिंग्स हैं वो आपके सामने ओपन हो चुकी है। हम स्टोर कस्टमाइजेशन से पहले ये हम सीखेंगे कि आपकी जो सेटिंग्स हैं वो कौन-कौन सी है और कैसे आप इनको कंप्लीट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले है स्टोर डिटेल्स। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपली एडिट बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्टोर नेम पूछ रहा है। तो जैसे मान लो अभी मैं यहाँ पे फिलहाल राहुल करके जो है स्टोर नेम डाल देता हूँ एंड फोन नंबर जो भी आपका है वो आप डाल सकते हो। यहाँ पे देखिए मैं अपना कंपनी का फोन नंबर डाल देता हूँ एंड यहाँ पे आपका मेल आईडी है और सिंपली आपको सेव बटन पे क्लिक करना है। तो ये आपकी पहली सेटिंग्स हो गई प्रोफाइल की। उसके बाद दोस्तों बिलिंग है, इंफॉर्मेशन है, तो इंडिया इसमें आपको कोई चेंजेस नहीं करना। आपका जो स्टोर करेंसी है वो है इंडियन रुपीस, because आप इंडिया में अपना स्टोर चला रहे हैं। अगर आप किसी और कंट्री में चला रहे हैं तो आप यहाँ पे स्टोर करेंसी को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे टाइम जोन कैलकाटा वाला रहता है और यहाँ पे इसके अंदर आपको कोई चेंजेस नहीं करना। अगला है दोस्तों यहाँ पे प्लान्स। देखिए प्लान्स वाला सेटिंग्स आप कैसे सेव करेंगे, किस तरह से चेंजेस करेंगे, वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। एंड प्लान्स वाला बेसिकली होता क्या है वो भी मैं आपको गाइड कर देता हूँ। देखिए प्लान सेटिंग में वो सेटिंग्स आती हैं जिसमें आप अपना जो स्टोर चला रहे हैं ना उसके अंदर कौन सा प्लान अभी आपके पास एक्टिवेट है और कौन सा प्लान आपको अपग्रेड करना है, वो सारी सेटिंग्स यहाँ पे आती है। जैसे मान लो हमने यहाँ पे एक Shopify का स्टोर बनाया, अब इसमें हमारे पास थ्री डेज का ट्रायल तो आ चुका है, बट जैसे हमारा ट्रायल फ्री खत्म होता है यहाँ पे आपको देखिए एक प्लान चूज करना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए तीन प्लान है जिसमें फर्स्ट जो मंथ है उसके लिए आपको बीस रुपए पे करना पड़ेगा। एक प्लान तो ये है, दूसरा प्लान ये है और तीसरा प्लान आपको यहाँ पे ये दिया गया है। तीनों प्लान्स में आपको बीस रुपए फर्स्ट मंथ देना पड़ेगा, लेकिन इसमें उसके बाद अगले महीने देना पड़ेगा चौदह सौ निन्यानवे, इसमें आपको पचपन सौ निन्यानवे और इसमें आपको बाईस तेईस हजार रुपए तक भी पे करने पड़ सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू मी आपको ये वाला प्लान चूज करना है। और जैसे दोस्तों आप इस प्लान को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो प्लान है वो आपको चूज करने के बाद यहाँ पे देखिए आपकी बिलिंग डिटेल्स डालनी पड़ेगी, जो भी आपके पास क्रेडिट कार्ड है, जो भी आपके पास यूपीआई है, यूपीआई का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिया गया है। और इसके बाद आपको यहाँ पे प्लान सब्सक्राइब करना पड़ेगा। एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, यहाँ पे जब भी आप प्लान सब्सक्राइब करेंगे तो आपको पांच हजार लेने का परमिशन आता है, मतलब आपके अकाउंट से पांच हजार रुपए कटेंगे, ऐसा आपको मैसेज दिखाई देगा जब भी आप करेंगे। बट वो फाइव थाउजेंड कटता नहीं है, वो आपसे लिमिट एक तरीके से एक्सेस मांगा जाता है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है आपको, अगला सेटिंग कौन सा है, अगला सेटिंग देखिए यहाँ पे आपके पास प्लान्स के बाद आपका कौन सा सेटिंग्स है, यहाँ पे ऐड your payment method, जो भी आप पेमेंट मेथड ऐड करना चाहते हैं अपना स्टोर एक्टिवेट करने के लिए वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका आता है यहाँ पे बिलिंग्स। तो यहाँ पे देखिए बिलिंग्स पे जैसे आप ऐड करेंगे, यहाँ पे आपका जो करंट अभी बिलिंग चल रहा है इस महीने का आ, वो बिलिंग्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो अभी हमारे पास कोई बिलिंग नहीं है, अभी यहाँ पे हमारा ट्रायल पीरियड ही चल रहा है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है यूजर एंड परमिशंस का। जो भी आपका स्टोर आपने बनाया है Shopify Dropshipping पे आ, उसको अगर आप किसी को परमिशन देना चाहते हैं, मतलब और कोई आपके अकाउंट को मैनेज करना चाहता है तो उसको आप परमिशन वगैरह जो भी देना चाहते हैं, स्टाफ वगैरह ऐड करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं। अगला कौन सा सेटिंग्स है? अगला सेटिंग है दोस्तों पेमेंट्स का। देखिए यहाँ पे जो भी आपके पेमेंट्स आप लेंगे वो वाला सेटिंग सही है। यहाँ पे तो आपने पेमेंट देने वाला जो सेटिंग्स है वो फिक्स किया, और यहाँ पे आप जो पेमेंट लेंगे कस्टमर से वो सेटिंग्स आप फिक्स करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपके पास चूज ये प्रोवाइडर का ऑप्शन आता है, जिसमें आपके पास ऑप्शन आता है कि अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट पेमेंट लेना चाहते हैं अपने प्रोडक्ट्स पे, तो आप इनमें से किसी भी एक बंदे आ, मतलब थर्ड पार्टी का जो एक पेमेंट गेटवे है वो आप ले सकते हैं। अगर आपके पास मान लो स्ट्राइप का है तो उसको आप लगा सकते हो, कैश फ्री का है तो उसका पेमेंट गेटवे आप यहाँ पे इंटीग्रेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे और ऑप्शंस भी आते हैं। एक तो देखिए यहाँ पे आपके पास चूज प्रोवाइडर का ऑप्शन आता है, एक यहाँ पे पेपाल का ऑप्शन आता है। अगर आप इंटरनेशनल अपना स्टोर चला रहे हैं तो यहाँ पे पेपाल को सेटअप कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन आता है यहाँ पे एक आपके पास और आता है जिसको बोलते हैं आप सीओडी, जिसको बोलते हैं cash on delivery. Add manual पे करना है आपको एंड सीओडी पे क्लिक करना है, एक्टिव कैश ऑन डिलीवरी आपको यहाँ पे फिक्स करना है। तो इससे क्या होता है, अब आपका स्टोर एक्टिवेट हो जाएगा बिकॉज आपने कैश ऑन डिलीवरी एक्टिवेट कर दिया अपनी सेटिंग्स में। यहाँ पे अगला ऑप्शन है दोस्तों आपके पास चेकआउट्स का। तो चेकआउट्स में देखिए दोस्तों आप कौन कौन सी सेटिंग्स यहाँ पे करेंगे। जैसे मान लो कस्टम कस्टमर जो इन्फॉर्मेशन है उसमें आप क्या क्या लेंगे, ओनली रिक्वायर्ड लास्ट नेम, तो यहाँ पे हम first name and last name दोनों करेंगे। कंपनी नेम हमारा ऑप्शनल रहेगा। उसके बाद दोस्तों एड्रेस लाइंस टू के अंदर आप चाहें तो रिक्वायर्ड कर सकते हैं, ऑप्शनल कर सकते हैं। शिपिंग एड्रेस फोन नंबर, तो यहाँ पे देखिए रिक्वायर्ड हो गया। उसके बाद दोस्तों मार्केटिंग ऑप्शंस में आप यहाँ पे ईमेल और एसएमएस दोनों चालू कर सकते हैं। अगर कोई आपको टिपिंग देना चाहते हैं तो टिपिंग भी आप ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पास after an order has been paid automatically fulfil, जो भी ऑप्शन है आपको यहाँ पे फिक्स करने हैं वो यहाँ पे आप फिक्स कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे सिंपली सेव बटन पे आपको दोबारा से क्लिक करना है, तो ये जो आपकी सेटिंग्स है वो भी सेव हो जाएगी। अगला है दोस्तों यहाँ पे कस्टमर अकाउंट्स का। तो देखिए कस्टमर अकाउंट्स में कौन-कौन सी सेटिंग्स है वो आपको यहाँ पे देखनी है, वो यहाँ पे आप सारी की सारी देख सकते हैं, बट इसमें आपके लिए कोई इंपॉर्टेंट सेटिंग्स अभी नहीं है। अगला है दोस्तों यहाँ पे शिपिंग एंड डिलीवरी का। तो जो भी आप शिपिंग एंड डिलीवरी से रिलेटेड सेटिंग्स करना चाहते हैं वो सारी सेटिंग्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अभी तो हमारे पास जो शिपिंग्स और डिलीवरी है वो हम रोपोसो क्लाउड से करवाएंगे, तो यहाँ पे आपको कोई भी चीजें चेंज करने की जरूरत नहीं है। टैक्स एंड ड्यूटीज जो भी है आपकी वो भी यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाती है। तो यहाँ पे टैक्स एंड ड्यूटीज की सेटिंग्स अगर आपको चेंज करनी है तो आप कर सकते हो। बाकी इंडिया के जितनी भी टैक्सेस हैं और ड्यूटीज हैं वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेटअप हो जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी जो ऑटोमेटिकली सेव हो चुकी है आपके पास, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों अगला ऑप्शन आता है यहाँ पे लोकेशंस का। तो लोकेशंस आप चूज कर सकते हैं अपने अनुसार, जैसे मान लो आप इंडिया में रन करना चाहते हो या फिर और कहीं पे ऐड रन करना चाहते हो, तो ये ऑप्शंस भी आपके पास हैं। यहाँ पे आपके पास गिफ्ट कार्ड मार्केट में मार्केट्स, ये ऑप्शंस भी आपके पास हैं। एक सेटिंग्स आपके पास यहाँ पे और आती है जिसको बोलते हैं डोमेन सेटिंग्स। देखिए इसमें अगर आप अपने डोमेन जो आपका स्टोर है उसके अंदर अगर आप अपना कस्टम डोमेन लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपने डोमेन को यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। अभी हम डोमेन कनेक्ट नहीं करेंगे because हम फ्री ट्रायल के ऊपर ही सारा चीजें सीखेंगे। अगला ऑप्शन है कस्टमर इवेंट्स, ब्रांड्स एंड यहाँ पे कस्टम डेटा, लैंग्वेज, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है जिसको बोलते हैं पॉलिसीज। तो यहाँ पे आपको सिंपली पॉलिसीज पे क्लिक करना है और जैसे दोस्तों आप पॉलिसीज पे क्लिक करेंगे आपके जो स्टोर की पॉलिसीज है वो आपको लिखनी पड़ेगी because e commerce में पॉलिसी सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एक सिंपल ऑप्शन है पॉलिसीज क्रिएट करने का। देखिए यहाँ पे क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट्स का ऑप्शन आपको दिया गया है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और जितनी भी पॉलिसीज हैं वो आपकी ऑटोमेटिकली यहाँ पे बन जाती है। देखिए क्रिएट फ्रॉम टेम्पलेट्स, तो ये काफी इजी और आ, काफी आसान ऑप्शन है। एंड यहाँ पे शिपिंग पॉलिसीज आपको लिखनी पड़ेगी जो भी आपकी शिपिंग पॉलिसीज है। एंड यहाँ पे देखिए कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में जो भी आपके कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है वो पॉलिसीज यहाँ पे आपको डाल के सेव कर देनी है। और जैसे दोस्तों आप ये सेव करेंगे आपकी जो सेटिंग्स हैं वो भी ऑलमोस्ट यहाँ पे सेट हो चुकी है और यहाँ पे हमारा दूसरा स्टेप भी कंप्लीट हो जाता है स्टोर से रिलेटेड। अब हम तीसरे स्टेप पे चलते हैं और तीसरा स्टेप है दोस्तों हमें ऐसे प्रोडक्ट्स लेके आने पड़ेंगे जिन प्रोडक्ट्स को हम Shopify dropshipping की मदद से बेच सकते हैं मार्केट में और हम पैसे कमा सकते हैं। तो उसके लिए एक एप्लीकेशन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों रोपोसो क्लाउड। उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डायरेक्ट आप क्लिक करेंगे तो आप उस रोपोसो क्लाउड के एप्लीकेशन पे विजिट कर लेंगे। तो यहां पे आपको देखिए आपके पास ऑप्शन आ रहा है वन से लेके सिक्स स्टेप्स आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे और इन छह स्टेप्स में आप अपने पूरे बिजनेस को लॉन्च कर सकते हैं। ऑलमोस्ट हमारी दो चीजें या दो स्टेप्स कंप्लीट हो गए हैं, जिसमें हमने पहला स्टोर सेटअप करना सीखा, दूसरा हमने हमारे स्टोर की सेटिंग्स को कंप्लीट करना सीखा। आप यहाँ पे प्रोडक्ट्स कैसे लेके आएंगे, प्रोडक्ट कैसे रिसर्च करेंगे, कौन से एप्लीकेशन से लेके आना है, वो सब चीजें हम यहाँ पे अब सीखने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए आपके पास पहला ही ऑप्शन आता है यहाँ पे ऐड योर फर्स्ट प्रोडक्ट। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड प्रोडक्ट्स पे एंड जैसे दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आपके पास प्रोडक्ट ऐड करने का ऑप्शन आ चुका है। ये तो मैन्युअली ऑप्शन आता है। अगर आपके पास मैन्युअली कोई प्रोडक्ट है जिसको आप ऐड करना चाहते हो, यानी ऑलरेडी आपके पास कोई प्रोडक्ट है उसको आप ऐड करना चाहते हो, तो यहाँ पे मैन्युअल प्रोडक्ट ऐड करने का ऑप्शन भी आ रहा है। बट अब अभी हमारे पास कोई मैन्युअल प्रोडक्ट तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे, हम जाएंगे दोस्तों यहाँ पे ऐप्स में, और ऐप्स में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे ऐप एंड सेल्स चैनल या सॉरी ऑल रिकमेंडेड ऐप्स के ऊपर हम जाएंगे।
एंड यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, एक ऐप सर्च करना पड़ेगा। तो Shopify ऐप स्टोर के ऊपर हम जाएंगे एंड जैसे Shopify ऐप स्टोर के ऊपर जाओगे आप यहाँ पे आपको टाइप करना दोस्तों रोपो सॉरी Roposo Roposo cloud drop shipping and simply आपको यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करना है। एंड ये देखिए आपके पास Roposo cloud drop shipping application आ रहा है, तो सिंपली इस पे क्लिक करके आपको इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे, ये वाला जो एप्लीकेशन है वो आपके स्टोर में सबसे पहले तो इंस्टॉल होगा और उसके बाद हम इस, इस जो बोलते हैं ना ये वाला जो एप्लीकेशन है उसकी मदद से हम प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करेंगे हमारे एप्लीक स्टोर के अंदर। तो यहाँ पे देखिए इंस्टॉल बटन पे क्लिक करने के बाद दोबारा से आपको इंस्टॉल बटन पे क्लिक करना है। एंड जैसे दोस्तों आप इंस्टॉल बटन पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन आएगा। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे हमारा नंबर डाल के एंड सिंपली आपको गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप क्या होगा दोस्तों, जो भी आपका नंबर है ना उस नंबर के ऊपर आपका ओटीपी जाएगा। तो यहाँ पे ये वाला आपका नंबर है, अब मैं सिंपली गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक कर देता हूं यहाँ पे, ठीक है। जैसे दोस्तों आप गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए दोस्तों आपका जो ओटीपी है वो आ चुका है। तो मेरा आ चुका है यहाँ पे बहत्तर सत्तावन कुछ करके। अब यहाँ पे वेरीफाई एंड प्रोसेस बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा एंड यहाँ पे लिंक न्यू Shopify जो स्टोर है उसका ऑप्शन मेरे को दिया गया है। तो सिंपली मैं क्या करूंगा दोस्तों, इस बटन पे क्लिक कर दूंगा एंड यहाँ पे देखिए यस बटन पे मैं क्लिक कर दूंगा एंड यस बटन पे क्लिक करने के बाद मेरा जो स्टोर है वो यहाँ पे रोपोसो क्लाउड में ऑटोमेटिकली आ जाएगा। एंड ये आप यहाँ पे आप चाहें तो स्टोर नेम भी चेंज कर सकते हैं, जैसे मेरे स्टोर का नेम है राहुल एंड मैं यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे दोस्तों आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे अब आप देख सकते हैं आपके पास रोपोसो क्लाउड ओपन हो चुका है। अब कई सारे लोग अगर रोपोसो क्लाउड के बारे में नहीं जानते तो मैं पहले बता दूं, रोपोसो क्लाउड एक ऐसा प्लेटफॉर्म है या एक ऐसा मोबाइल एप्लीकेशन है एंड एक गुड़गांव इंडिया की कंपनी है जिसके अंदर आप ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। जो भी ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स इंडिया में अभी पॉपुलर चल रहे हैं, जिनको फेसबुक पे बहुत ज़्यादा बेचा जा रहा है, गूगल पे बहुत ज़्यादा बेचा जा रहा है, उन प्रोडक्ट्स को आप यहाँ पे बहुत ईजिली फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मार्केट ट्रेंड्स के नाम से एक ऑप्शन आपको दिया गया है, स्लाइडर दिया गया है, जिसमें आपके पास जितने भी ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स हैं वो सभी ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स यहाँ पे आ जाते हैं। एंड मार्केट में अभी क्या नया चल रहा है वो सब के सब प्रोडक्ट्स भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो आप इन प्रोडक्ट्स को इजीली अपने स्टोर में ले जा सकते हैं और उसके बाद आप इन प्रोडक्ट्स को बेच के अपना पैसा कमा सकते हैं। अब कैसे इनको अपने स्टोर में आप लेके जाएंगे वो मैं आपको यहाँ पे जानकारी दे देता हूं। मान लीजिए ये वाला जो कार वाला जो प्रोडक्ट है ना, ये अभी काफी अच्छा है और अकॉर्डिंग टू मी जो कार वाले लोग हैं ना वो इस प्रोडक्ट को परचेज भी करने की कोशिश करेंगे। तो मैं क्या करता हूं दोस्तों, यहाँ पे पुश टू Shopify वाला जो बटन दिया गया है ना, इस बटन पे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा और जैसे दोस्तों इस बटन पे मैं क्लिक करूंगा, ये वाला जो प्रोडक्ट है ना उसका लिंक मेरे सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, इस प्रोडक्ट की जो लिंक है वो मेरे सामने यहाँ पे ओपन हो रही है। अब मैं इस प्रोडक्ट की जो डिटेल है वो चेंज करूंगा और इस प्रोडक्ट का जितना प्राइस है उस प्राइस को भी मैं मॉडिफाई करूंगा और मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे प्राइस डालूंगा, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे टाइटल भी डाल सकता हूँ, प्राइस भी डाल सकता हूँ और उसके बाद मैं इसको अपने स्टोर में बेच के उससे पैसे कमाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए क्या करना होता है, जैसे मान लो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये वाला प्रोडक्ट मान के चलो, ये प्रोडक्ट अभी हमारे पास ओपन हो रहा है। तो ये देखिए हमारे पास प्रोडक्ट ओपन हो चुका है। एंड एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, ये जो प्रोडक्ट आप देख रहे हो ना दोस्तों, इसके जो मार्केटिंग मटीरियल्स हैं वो ये ही मटीरियल है। तो आपको ये, ये जो वीडियोस है ये भी डाउनलोड करने पड़ेंगे। तो मैं यहाँ पे देखिए डाउनलोड वाला बटन दिया गया होगा नीचे, आपको यहाँ पे देखिए इसके ऊपर क्लिक करना है थ्री डॉट्स के ऊपर एंड डाउनलोड बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। और ये वाला जो वीडियो है ना वो आपको डाउनलोड कर लेना है अपने लैपटॉप पीसी में। तो ये देखिए मैं सेव बटन पे क्लिक कर लेता हूँ एंड मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। एंड इसकी जो इमेजेस हैं वो भी आप चाहें तो डाउनलोड कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी आप इस प्रोडक्ट को परचेज, सॉरी मार्केट में सेल करने के लिए ऐड चलाएंगे ना, तो आप अपने इस वीडियो की मदद से ऐड चला सकते हो फेसबुक इंस्टाग्राम पे। तो उससे क्या है, थोड़ा कन्वर्जन ज्यादा आ जाता है और जो भी 10-10 20-20 लाख रुपए वाली गाड़ी लोग रखते हैं ना, वो इस प्रोडक्ट को परचेज कर लेंगे, क्योंकि उनकी, उनको उनकी गाड़ी का ख्याल रखना है और उनको धोने में भी काफी दिक्कत होती है। बट ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिससे कोई भी अपनी कार वॉश इजीली कर पाएगा, ठीक है। तो I think ये वाला प्रोडक्ट बिक सकता है मार्केट में। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए पुश टू Shopify के ऊपर क्लिक करेंगे एंड अभी इस प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का प्राइस हमें मिल रहा है चार सौ सत्ताईस रुपए अप्रॉक्स। अगर हम इस प्रोडक्ट को बेचेंगे तो चार सौ सत्ताईस रुपए जो हमारा सेलर है, यानी कि रोपोसो क्लाउड जिससे हम ले रहे हैं प्रोडक्ट, उसको देना पड़ेगा और उसके बाद हम यहाँ पे मार्जिन ऐड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे, जैसे मान लो हम यहाँ पे ऐड करेंगे आठ सौ पचास रुपए, ठीक है। आठ सौ पचास रुपए आपने ऐड करा। अब आठ सौ पचास रुपए में हमारा चार सौ तेईस रुपए मार्जिन हो गया, ठीक है। चार सौ सत्ताईस तो इसको देना है और चार सौ तेईस रुपए हमारा मार्जिन हो गया। अब इसमें से हमारा जो एडवर्टीजमेंट कॉस्ट है वो हम काट लेते हैं, शिपिंग कॉस्ट हमारा कुछ जाएगा नहीं। एडवर्टीजमेंट कॉस्ट मान के चलो हमारा एक सौ तेईस रुपए चला गया, फिर भी हमें पर, पर प्रोडक्ट करीब करीब तीन सौ रुपए बचने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए काफी अच्छा सौदा हो सकता है। तो हम पुश टू Shopify के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। जैस, जैसे दोस्तों आप पुश टू Shopify के ऊपर क्लिक करोगे ना, हमारा ये वाला जो प्रोडक्ट है वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा हमारे स्टोर के ऊपर। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो हमारा स्टोर के ऊपर हम वापस जाएंगे एंड इसको हम क्रॉस कर देंगे यहाँ से एंड हमारे ऑनलाइन स्टोर के ऊपर हम क्लिक करेंगे और आप देख सकते हैं आप हमारे पास यहाँ पे जो स्टोर है वो इस तरीके से आपका स्टोर दिख रहा है।
एंड नीचे अगर आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे हमारा जो प्रोडक्ट है वो आ जाएगा। नहीं आया तो कोई बात नहीं, एक बार हम इसको सेटअप करेंगे, उससे पहले हम यहाँ पे होम पे जाके देख लेते हैं कि हमारा प्रोडक्ट आया कि नहीं। एक बार हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं, ठीक है। एंड रिफ्रेश करने के बाद हम देखेंगे कि हमारा प्रोडक्ट आया है कि नहीं। तो अभी एक बार हम वापस से देख लेते हैं प्रोडक्ट, ठीक है। एंड ये देख सकते हैं अब आप दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो प्रोडक्ट है वो आ चुका है। एंड यहाँ पे अगर आप डैशबोर्ड पे देखेंगे तो देखिए ऐड your first product, जो ये वाला ऑप्शन है वो भी आपका कंप्लीट हो चुका है। तो I think दोस्तों ये वाला स्टेप भी आपको समझ में आ गया होगा, स्टेप नंबर थ्री, कि आप अपने स्टोर के अंदर प्रोडक्ट बेचने के लिए कैसे रोपोसो क्लाउड को इंस्टॉल करोगे, कैसे उससे आप प्रोडक्ट्स फाइंड आउट करोगे एंड ट्रेंडिंग प्रोडक्ट्स कैसे लेके आने हैं, न्यू प्रोडक्ट्स कैसे फाइंड आउट करने, वो I think आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको नहीं समझ में आया तो मैं आपको एक और प्रोडक्ट रिसर्च और उसको इंपोर्ट करना, उसकी प्राइस चेंज करना मैं आपको बता देता हूं, ताकि आपके और डाउट्स क्लियर हो जाएं। देखिए हम वापस रोपोसो क्लाउड के अंदर आ रहे हैं और यहाँ पे रोपोसो क्लाउड आपके सामने खुला हुआ है। अब यहाँ पे आपको ये भी देखना पड़ेगा कि ये आपका रोपोसो क्लाउड का डैशबोर्ड है, जिस डैशबोर्ड के अंदर आप यहाँ पे होम पे जाएंगे तो आपके पास सारे प्रोडक्ट आएंगे। यहाँ पे आपके पास अलग-अलग कैटेगरीज आ रही है, किस कैटेगरी का स्टोर आप बना रहे हैं, किस कैटेगरी के प्रोडक्ट आप बेचना चाह रहे हैं, वो कैटेगरी से भी आप यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। आपके जितने भी ऑर्डर्स आएंगे वो यहाँ पे सारे के सारे ऑर्डर्स मैनेज करोगे आप। पेंडिंग ऑर्डर्स है, कंफर्म ऑर्डर्स है, जो शिप हो चुके हैं वो है, क्लोज है, ये ऑल ऑर्डर्स यहाँ पे आपको दिखेंगे। एंड एनडीआर यहाँ पे मैनेज कर सकते हो, जितनी भी आपके प्रोडक्ट्स आपने इंपोर्ट करें वो सभी के सभी प्रोडक्ट यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड उसके बाद देखिए source product, RTO and reports जो भी आपके पास हैं वो रिपोर्ट्स आप यहाँ पे देख सकते हो, कितने प्रोडक्ट आपने बेचे एंड जितनी भी पेमेंट डिटेल्स हैं और जितना पेमेंट आपको आया वो सब यहाँ पे आपको मैनेज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम वापस से होम पेज में जाते हैं एंड होम पेज में जाने के बाद दोस्तों अब हम मान के चलो हम यहाँ पे एक और दूसरा प्रोडक्ट इंपोर्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये वाला जो प्रोडक्ट है वो हम इंपोर्ट करना चाह रहे हैं तो हम इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। एंड जैसे दोस्तों आप इस प्रोडक्ट पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं आपके सामने इस प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन भी खुल गया। तो इसका जो एडवर्टीजमेंट मटेरियल है वो आप यहाँ से सिंपली डाउनलोड कर लीजिएगा और इसी मटेरियल की मदद से हम फेसबुक पे ऐड चलाएंगे। मैंने डाउनलोड किया, अब आपको क्या करना है, पुश टू Shopify के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको स्टोर चूज करना है। जो भी आपका स्टोर है, मैंने मल्टीपल स्टोर्स बना रखे हैं तो उन सभी के यहाँ पे नाम आते हैं। जैसे मैं यहाँ पे रोपोसो क्लाउड ऐड करता हूँ तो मेरा यहाँ पे एक स्टोर मैंने अभी जो बनाया वो है यहाँ पे। अब तीन सौ नौ रुपये का इसका प्राइस है जो हमसे लेगा सेलर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, पाँच सौ पचास रुपये डालेंगे तो दो सौ इकतालीस रुपये हमारा पर प्रोडक्ट मार्जिन हो गया। अब हम इसको पुश टू Shopify के ऊपर क्लिक कर देंगे और जैसे दोस्तों आप इसके क्लिक करेंगे, हमारा ये वाला प्रोडक्ट भी देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको क्या करने होते हैं, आप रोपोसो क्लाउड की मदद से यहाँ पे प्रोडक्ट इंपोर्ट कर सकते हैं अपने स्टोर में, जिनको आप एडवर्टीजमेंट करके बेचेंगे और आप पैसे कमाएंगे। ठीक है, एक आप प्रोडक्ट ये बेचेंगे तो आपको कम से कम एवरेज तीन सौ रुपए मिलेगा। दिन में आप दस प्रोडक्ट बेचोगे मतलब तीन हजार रुपए पर डे और नब्बे हजार रुपए आपका अप्रॉक्स महीना इनकम होती है। इस तरीके से Shopify dropshipping से पैसा कमाया जाता है। एंड यहां पे दोस्तों हमारा प्रोडक्ट इंपोर्ट कैसे होते हैं उसका स्टेप भी कंप्लीट हो गया है, स्टेप नंबर थ्री। अब चलते हैं दोस्तों हम आगे और यहां पे देखिए फाइंड प्रोडक्ट टू सेल, तो इसके ऊपर हम यहाँ पे डायरेक्ट टिक कर देते हैं क्योंकि हमारा ये वाला तो काम कंप्लीट हो चुका है और थ्री स्टेप्स हमारे ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं। फर्स्ट हमारा स्टोर बन गया, दूसरा हमारा सेटिंग्स कंप्लीट हो गई, तीसरा हमने प्रोडक्ट इंपोर्ट कर लिया। अब हमारा दोस्तों अगला स्टेप हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे और वो है दोस्तों स्टोर कस्टमाइजेशन। एंड उसके बाद हम यहाँ पे सीखेंगे कुछ टिप्स हम लेंगे फेसबुक एडवर्टीजमेंट से रिलेटेड कि हम फेसबुक पे एडवर्टीजमेंट कैसे करेंगे और कैसे उससे पैसे कमाएंगे। दोस्तों स्टोर कस्टमाइजेशन तक अगर आपने मेरा पूरा वीडियो देखा है और यहां तक अगर आपको वीडियो समझ में आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। एंड अगर आप दोस्तों यहां तक इस वीडियो को देखा आपने, अभी तक भी आपको कुछ समझ में नहीं आया और इसके बारे में फुल डिटेल और जानकारी आप चाहते हैं, स्टेप बाय स्टेप पूरा आप सीखना चाहते हैं इसको, तो मेरा कोर्स भी मैंने बना रखा है। आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको लिंक मिल जाएगी Shopify dropshipping course की। एक मैं आपको कूपन कोड भी दूंगा इस वीडियो के अंदर, आ, मेरे एडिटर को मैं बोलूंगा कि वो लिख दे इसके अंदर, और इस कूपन कोड का नाम है दोस्तों D M G four double nine, जिससे क्या होगा D M G four double nine को अगर आप अप्लाई करेंगे जब आप कोर्स चेकआउट करेंगे तो आपको वहां पे चार सौ निन्यानवे रुपए का और डिस्काउंट मैं अपनी तरफ से प्रोवाइड कर रहा हूं, जिससे आपको कोर्स नौ सौ निन्यानवे रुपए के समथिंग मिल जाएगा कंप्लीट Shopify dropshipping का। एंड एक हमारा फेसबुक मार्केटिंग का कोर्स भी है, अगर आप दोनों का कॉम्बो पैक खरीदेंगे तो टू थाउजेंड रुपीज में आपको दोनों कोर्स भी मिल जाएंगे, जिसके बाद आपके क्या होगा कि आप Shopify dropshipping को भी सीख पाएंगे और फेसबुक मार्केटिंग को भी सीखे आप एडवर्टीजमेंट करके बहुत अच्छे तरीके से इस बिजनेस के अंदर आप कदम बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो आप हमारी टीम से बात कर सकते हो कोर्स के रिगार्डिंग, नंबर मैंने आपको दे रखा है और ज्यादा डिटेल अगर आपको चाहिए। इसके अलावा dropshipping के पेज पे आप जाना, कोर्स Shopify dropshipping के कोर्स पे, एंड वहां पे आपको फ्री ट्रायल भी मिल जाएगा, डिटेल भी आपको मिल जाएगी कि कोर्स में आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा। उसके बाद आप चाहें तो कोर्स को परचेज कर सकते हैं with discount coupon code, right. अब चलते हैं हम आगे। अगला स्टेप है दोस्तों हमारे पास यहाँ पे कस्टमाइज योर स्टोर का, जिसमें हम अपने स्टोर को एक कस्टमाइज स्टोर यानी कि डिजाइन करना सीखेंगे थोड़ा बहुत, और उससे हम अपने आ, मतलब हम अप, जो हमारे पास कस्टमर आएंगे उनको थोड़ा लुक देंगे हमारे स्टोर का। ठीक है, तो यहाँ पे कस्टमाइज थीम के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कस्टमाइज थीम के ऊपर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके पास आपका जो स्टोर है उसको कस्टमाइज करने का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे देखिए आपका प्रोडक्ट सॉरी स्टोर कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आ जाता है। अब इसमें किस तरीके से आप यहाँ पे कस्टमाइज करेंगे स्टोर को, वो मैं आपको जानकारी दे देता हूँ।
अब आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखिए आपको कस्टमाइजेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इस पे आपको एक बार क्लिक करना है। एंड अब आपके सामने जो आपका वेबसाइट है या जो स्टोर है उसके जो कस्टमाइजेशन ऑप्शन है वो खुल जाते हैं। सबसे पहले तो देखिए ये आपका मेन्यू है जिसमें आपको जो भी कस्टमाइजेशन करने हैं, जैसे अनाउंसमेंट बार में कस्टमाइजेशन करना होता है, हेडर में आपको कस्टमाइजेशन करना है, या फिर दोस्तों आपको इमेज बैनर वगैरह में कुछ चेंजेस करना है, ये सारे ऑप्शन देखिए यहाँ पे आपको साइड में दिख जाते हैं। एंड एक ऑप्शन और है कि जो, जो आपको चीज कस्टमाइज करनी है ना, वो आप यहाँ से ऊपर से ही बहुत आसानी से कस्टमाइज कर सकते हैं। तो जैसे मान लो ये वाला जो इमेज है वो आपको कस्टमाइज करना है, तो इस इमेज को कैसे कस्टमाइज करोगे, यहाँ पे देखिए इमेज पे क्लिक किया, सेलेक्ट इमेज के ऊपर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपके पास इमेज ऑप्शन आ जाते हैं। तो जैसे मान लो यहाँ पे ऐड इमेज के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे देखिए मैं क्या करूँगा दोस्तों, कोई भी एक इमेज ले लूंगा और उसको मैं अपलोड करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे मैं इस पे जा रहा हूँ एंड यहाँ पे डाउनलोड्स पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे देखिए मेरे पास काफ़ी सारे इमेजेस आते हैं, तो उनमें से मैं एक इमेज अपलोड करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए हमने ये वाला इमेज अपलोड किया एंड इस इमेज को हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। वैसे आपका जो प्रोडक्ट है उसकी इमेज जो आ रही है उसको भी आप यूज़ कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो जैसे ये वाला इमेज यहाँ पे अपलोड हो गया, अब मैं इसको क्या करता हूँ, डन बटन पे क्लिक कर दूंगा एंड जैसे दोस्तों डन बटन पे क्लिक करोगे, ये देखिए इस टाइप से आपकी जो इमेज है वो अपलोड हो जाएगी। सेव बटन पे क्लिक करोगे तो ये आपका स्लाइडर चेंज हो गया यहाँ पे, ठीक है। अगर इसको चेंज करना चाह रहे हो तो देखिए यहाँ पे चेंज करने के ऑप्शंस काफी सारे आते हैं एंड यहाँ पे इस इमेज का जो साइज वगैरह है उसको भी आप देखिए यहाँ पे छोटा बड़ा कर सकते हो। जैसे ये देखिए लार्ज में हो रखा है, अगर आप चाहो तो इसको मीडियम में कर लोगे तो और भी अच्छा लगेगा ये, ठीक है। तो ये देखिए मीडियम हो गया स्लाइडर और मीडियम के साथ साथ स्मॉल का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है, तो इसमें और भी स्मॉल हो जाता है, बट मैं आपको बोलूंगा कि मीडियम रखिए तो ये अच्छा होता है, ठीक है। अब आपको सेव बटन पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपका लोगो लग गया। इस प्रकार से आप अपना लोगो ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों आपके पास, जैसे मान लीजिए ये वाला ऑप्शन है, ये है आपका कलेक्शन। आप कलेक्शन में देखिए दोस्तों आपको कोई चेंजेस करना है तो कलेक्शन चेंजेस की ये ऑप्शन आ रहा है। जैसे मान लो इस कलेक्शन का नेम देना है, तो जैसे मान लो यहाँ पे फ्यूचर प्रोडक्ट है तो यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट आप ऐड कर सकते हो। ये, ये देखिए न्यू प्रोडक्ट ऐड हो गया, ठीक है। हेडलाइन साइज में स्मॉल रखनी है, मीडियम लार्ज जो ऑप्शन चूज करना है वो आपको रख सकते हैं। जैसे मान लो मैं मीडियम रख लेता हूँ तो मीडियम में ये वाला हो गया, देखिए थोड़ा फॉन्ट चेंज हो गया। अगर आप चाहो तो बोल्ड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन लिखिए उसको भी चेंज कर सकते हो। कलेक्शन में आपको कौन सा कलेक्शन ऐड करना है वो कलेक्शन के ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है। एंड प्रोडक्ट कितने आपको शो करने हैं वो वाला ऑप्शन भी आपको यहाँ पे दिख रहा है। Number of column to desktop, यहाँ पे डेस्कटॉप पे कितने प्रोडक्ट दिखेंगे वो ऑप्शन अभी आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्राउजल इनेबल करना या नहीं करना वो ऑप्शन भी आपको दिख रहा है। एंड नीचे अगर आप चाहें तो देखिए वेंडर भी दिखा सकते हैं, प्रोडक्ट रेटिंग भी दिखा सकते हैं, ये ऑप्शन भी आपके पास आते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये कलेक्शंस की जो सेटिंग्स है उनको भी आप यहाँ से बड़ी आसानी से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम वापस से पीछे जाएंगे एंड जो बाकी चीजें हैं उनको भी एक बार देख लेते हैं। जैसे फ्यूचर कलेक्शन में हमने क्लिक किया। अब जैसे मान लो हेडर में अनाउंसमेंट में आपको यहाँ पे कुछ लिखना है, जैसे welcome to store, इसमें कुछ लिखना है, ठीक है, तो ये चेंज कर सकते हैं आप लोग। एंड यहाँ पे जैसे मान लो बटन्स पे कुछ चेंजेस करना है, जैसे ये वाला बटन है शॉप ऑल का ऑप्शन आ रहा है आपको, है ना, तो यहाँ पे शॉप ऑल की जगह आप देखिए शॉप नाउ कर सकते हो। जैसे शॉप नाउ किया मैंने तो शॉप नाउ हो गया ये देखिए, ठीक है। यहाँ पे लिंक जो है वो ऑल प्रोडक्ट की थी अभी, अगर आप चाहें तो किसी प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक कर सकते हो। एंड यहाँ पे जैसे मान लो ये वाला प्रोडक्ट है, अब इस प्रोडक्ट की जो लिंक है वो मैंने इसमें लगा दी है और मैं इसको सेव बटन पे क्लिक करूंगा तो जैसे ही कोई शॉप नाउ पे क्लिक करेगा, अभी जो मैंने नया प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड किया उसकी लिंक यहाँ पे ऑटोमेटिकली लग चुकी है, ये वाला देखिए, ठीक है। तो बटन इस प्रकार से चेंजेस होते हैं। अगर मान लो यहाँ पे आपको एक और कलेक्शन ऐड करना है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे अभी हमारे पास एक कलेक्शन और रखा है, ये वाला एक कलेक्शन और ऐड करना है, तो यहाँ पे ऐड सेक्शन पे हम क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे देखिए कलेक्शंस के लिस्ट ऑप्शंस आते हैं आपके पास। जैसे मान लो कल, फ्यूचर कलेक्शंस है, फ्यूचर कलेक्शंस ये वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा और एक और मेरे पास ये देखिए कलेक्शन ऐड होके आ जाएगा। अब मैं इस, इस कलेक्शन का भी चेंजेस कर सकता हूँ, जैसे फ्यूचर कलेक्शन है तो यहाँ पे मैं ट्रेंडिंग कलेक्शन, ट्रेंडिंग कलेक्शन, देखिए इस टाइप से मैं कलेक्शन ऐड कर सकता हूं और इस कलेक्शन में मैं फिर अपने प्रोडक्ट को ऐड कर सकता हूं, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी वेबसाइट को या स्टोर को कस्टमाइज करते हैं। अब इसमें और ज्यादा आपको चीजें चाहिए तो आप धीरे-धीरे इसको जैसे जैसे स्टोर को चेंजेस करेंगे, आप इस पे बिजनेस करेंगे तो आप और भी इसको बढ़िया तरीके से बना पाएंगे, ठीक है।
अभी अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट हमारे जो सारे स्टेप्स हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं एंड यहाँ पे हमारा Shopify dropshipping का जो बिजनेस है ना वो भी लॉन्च करने के लिए रेडी हो चुका है। बस कुछ चीजें कमी है और वो चीजों की कमी है दोस्तों आपके स्टोर से रिलेटेड। थोड़े स्टोर में आपको और प्रोडक्ट इंपोर्ट करना है, 10-15 प्रोडक्ट आप इंपोर्ट करना मार्केट के अकॉर्डिंग रिसर्च करने के, एंड अपने स्टोर को थोड़ा बहुत कस्टमाइज करना, लोगोज वगैरह एंड अपना स्लाइडर वगैरह सब चीजें आपको यहाँ पे फिक्स करनी है। उसके बाद फिर आपका जो Shopify dropshipping business है वो रेडी हो जाएगा मार्केट में सेल करने के लिए। इससे ज्यादा और कुछ यहाँ पे रॉकेट साइंस होती नहीं है। अगर आपको और कुछ बोलता है कि रॉकेट साइंस है इसमें वो बहुत ज्यादा कुछ करना पड़ेगा आपको, तो वो कुछ होता नहीं है। आप जितना नॉलेज और एक्सपीरियंस लोगे, बहुत सारे लोगों के कोर्स वगैरह फ्री में भी हैं, अगर आप चाहो तो उनको भी देख सकते हो। हमारा ये वाला कोर्स भी एक तरीके से फ्री में है, बट फिर भी एडवांस नॉलेज चाहिए आपको एंड मार्केटिंग नॉलेज भी चाहिए आपको, सेल कैसे लानी है, कैसे मार्जिन ऐड किया जाता है, वो सारी चीजें भी चाहिए, then आप कोर्स वगैरह परचेज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये नॉर्मली जो सारा नॉलेज है वो मैं यहाँ पे इस वीडियो के अंदर आपको दे चुका हूँ, ठीक है।
अब यह लास्ट हमारा स्टेप रहता है और वो रहता है हमारा मार्केटिंग से रिलेटेड, मार्केटिंग टिप्स से रिलेटेड। मार्केटिंग टिप्स मैं आपको देना चाहूंगा इस वीडियो के अंदर। आपका जो भी प्रोडक्ट है उसका आपको सबसे पहले ट्रैफिक कैंपेन चलाना है। अब ट्रैफिक कैंपेन कैसे चलता है वो मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूं मेरे फेसबुक के कैंपेन वीडियोस में, मेरे फेसबुक के वीडियो कैंपेन्स आप देख लीजिएगा, इसी चैनल पे आपको मिल जाएंगे। पहले ट्रैफिक कैंपेन चलाओ, जब आपके स्टोर पे थोड़े बहुत लोग आ जाएं, लोग चेकआउट करने की कोशिश करें, उसके बाद आपके पास एक पिक्सल डेटा हो जाएगा। उस पिक्सल डेटा को यूज करके आप एक सेल एड चलाओ और जब सेल एड चलेगा ना तब आपके पास रियल चेकआउट और रियल सेल आते हैं और तब आपका बनता है प्रॉफिट, यानी कि रियल पैसा। अब ये मैंने आपको थोड़ा गाइड किया है, बट ये स्ट्रैटेजी है और इस स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल अगर आप करोगे तो रियल में आप सक्सेस हो सकते हो। कई लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट वो सेल कैंपेन चलाते हैं, उसमें उनका पैसा वेस्ट होता है और उनके चेकआउट भी नहीं आते और उनसे काफी टाइम के बाद वो लोग बंद कर देते हैं। बट स्टार्टिंग ये होती है कि आपको सबसे पहले ट्रैफिक कैंपेन चलाना, उसके बाद आपको पिक्सल इंटीग्रेशन के बाद आपको सेल कैंपेन चलाने और तब आपके पास रियल पैसा आता है। अगर आपको कंप्लीट जानकारी चाहिए अबाउट फेसबुक मार्केटिंग, then उसका भी मैंने कोर्स आपके लिए ऑलरेडी बना रखा है, आप चेकआउट कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। दोनों कोर्स अगर आप लोगे एक साथ कॉम्बो में तो मैं आपको डिस्काउंट भी प्रोवाइड कर दूंगा। बट एक चीज हमेशा ध्यान रखना, कई सारे लोग मुझे पता है महाज्ञानी जो होते हैं वो ये बोलते हैं कि इस वीडियो के अंदर हमें कोर्स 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 करके कोर्स बेचने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं कि एक वीडियो के अंदर पूरी इंफॉर्मेशन देना, इतना बहुत ज्यादा नॉलेज देना पॉसिबल नहीं हो पाता है। हमारा भी गला है, दुखता है और पिछले एक घंटे से मैं आपके लिए यहाँ पे इस वीडियो को बना रहा हूं, बट फिर भी पूरी नॉलेज देना एक बार में पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि इस पूरे सेटअप को करने में ही अप्रोक्स आपका दो से तीन दिन का टाइम लग जाता है, कई कई बार में पांच से सात दिन भी लग जाते हैं। तो मैं आपको हमेशा यही बोलूंगा कि बहुत सारी चीजें आपको नहीं बताई जा सकती यहाँ पे फ्री वीडियोस में, तो मैं आपको बोलूंगा थोड़ा पैसा अगर आप स्पेंड कर सकते हो तो कोर्स परचेज कर लो, मेरा नहीं किसी का भी परचेज कर लो, मैं आपको ये नहीं बोलूंगा मेरा करो, किसी का भी कर सकते हो। बट आप अगर, अगर आपको एडवांस नॉलेज चाहिए कम टाइम में और रियल में आपको सक्सेस बनना है, then आपको परचेज करना ही पड़ेगा। ये आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। तो I think दोस्तों आज का ये वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करना, फुल वीडियो अगर आपने देखा है तो कमेंट में जाके फुल वीडियो जरूर टाइप करना एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ जरूर शेयर कर देना। एंड इसी प्रकार के और अगर आपको वीडियोस लगातार देखने हैं तो चैनल को मिस मत करना, सब्सक्राइब करना एंड हमें सपोर्ट करना, क्योंकि हमारे चैनल का टारगेट है एक मिलियन सब्सक्राइबर्स का। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।